Chakkan Da Bagh trade facilitation centre, एक कोशिश दो देशों को और नज़दीक लाने की, एक कोशिश कि रजौरी पुंछ के ही जो लोग दूसरी तरफ हैं उन्हें और नज़दीक लाया जाए, और एक कोशिश कि ट्रेड के ज़रिए जो तलखियां दोनों देशों के बीच में हैं उन्हें दूर किया जाए। लेकिन ये Chakkan Da Bagh में जो ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर बड़ी उम्मीद के साथ बनाया गया था, ये आज बंद है। और बंद होने के भी कई कारण हैं। जब आप पुंछ में एलओसी के नज़दीक Chakkan Da Bagh में एंटर करते हैं तो आपको एक बड़ा सा बोर्ड नज़र आता है, जिस बोर्ड पर लिखा है Rawalakot 40 kilometre, your visit has touched our hearts, do visit again. ये दर्शाता है कि कोशिशें बहुत की गई कि इस ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर के ज़रिए जब ट्रेड होगा, लोग आपस में मिलेंगे, तो पाकिस्तान जो आतंकवाद Jammu Kashmir में फैलाने का काम कर रहा है उस पर भी रोक लगेगी। जिस तरीके से क्रॉस बॉर्डर जब शेलिंग होती है उसमें आम लोगों का नुकसान होता है, उसमें भी कमी आएगी और ये ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर एक ज़रिया बनेगा जिस ज़रिए से दोनों देशों के बीच में नज़दीकियां बढ़ेंगी। एलओसी उस तरफ भी है और एलओसी इस दूसरी तरफ भी है, लेकिन आगे आपको जाने की इजाज़त अब नहीं है। वो इसीलिए क्योंकि अब ये ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर मुकम्मल तौर पर बंद हो चुका है और आगे आर्मी के बैरिकेड्स लगे हुए हैं जहां से आगे जाने के लिए आपको परमिशन की ज़रूरत पड़ती है। इस क्रॉस एलओसी ट्रेड सेंटर की नींव डाली गई थी 28 सितंबर 2008 को, जिस समय Jammu Kashmir में गवर्नर शासन था और Jammu Kashmir के गवर्नर एन एन वोहरा थे। और 21 अक्टूबर 2008 को इनॉग्रेट किया गया था इस क्रॉस एलओसी ट्रेड सेंटर को एच एच तैयब जी द्वारा, जो कि एडवाइज़र थे गवर्नर के। सितंबर के महीने में नींव रखी जाती है और एक महीने के अंदर अंदर इस ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर को इनॉग्रेट कर दिया जाता है। ये, ये दर्शाता है कि सरकार कितनी सीरियस थी कि ये ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर जल्द से जल्द काम करना शुरू करे और दोनों देशों के बीच में नज़दीकियां बढ़ें। जिन कारोबारियों से हमारी बात हुई उनका ये कहना था कि एलओसी के इस पार Jammu Kashmir में ये जो ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर है, यहाँ पर तो काफ़ी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है ट्रेडर्स के लिए, लेकिन एलओसी के दूसरी तरफ जो ट्रेड होता था वो कच्चे कमरों से होता था, जो ये बात दर्शाता है कि पाकिस्तान इस ट्रेड को लेकर, इस क्रॉस एलओसी ट्रेड को लेकर कितना गंभीर था। इसी क्रॉस एलओसी ट्रेड को आगे बढ़ाने की कोशिश बीजेपी पीडीपी की सरकार ने भी की, जिन्होंने 5 जून 2018 को यहां पर रंगड़ नाला Chakkan Da Bagh में फेज 2 इस ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर का इनॉग्रेट किया। उस समय Jammu Kashmir के डिप्टी चीफ मिनिस्टर कविंदर गुप्ता थे, जो कि भारतीय जनता पार्टी के लीडर हैं, और टूरिज्म का मंत्रालय था तसद्दुक हुसैन मुफ्ती के पास, जो कि पीडीपी के लीडर हैं। ये जो टूटा फूटा इंफ्रास्ट्रक्चर और तबाही आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये दर्शाता है कि ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर मुकम्मल तौर पर बंद हो चुका है। ये बिल्डिंग्स अभी भी यहाँ पर खड़ी हैं, लेकिन ये बिल्डिंग्स वीरान हैं। वो एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक है ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर का, ये एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक भी इस समय बंद है और आसपास भी आप देख सकते हैं कि जो हालत इस इंफ्रास्ट्रक्चर की हो चुकी है, जिस जगह पर एक समय वो था कि पैर रखने की जगह नहीं होती थी, क्योंकि ट्रेडर्स की, आम लोगों की इतनी भीड़ यहाँ पर लगी होती थी। यहाँ लोकल्स ये भी बताते हैं कि एक बार एलओसी पर क्रॉस बॉर्डर शेलिंग के दौरान गोला इस ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर पर भी आकर गिरा था, जिसने काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर को डैमेज किया था और उस समय ऑफिसर्स भी इस ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर में काम कर रहे थे जिस समय गोला गिरा। इस क्रॉस एलओसी ट्रेड के बंद होने के कई कारण थे। एक मेजर कारण था 14 फरवरी 2019 को Pulwama में जो आत्मघाती हमला हुआ, जिस हमले में 40 जवान शहीद हो गए। उसके बाद मुकम्मल तौर पर ट्रेड यहाँ पर बंद हो गया। पिछले दिनों ये भी देखने को मिला कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने Poonch में 11 लोकेशंस पर रेड की और वो रेड भी इसी क्रॉस एलओसी ट्रेड के रिलेटेड थी। इल्ज़ाम ये लगाए गए कि जो लोग यहाँ पर ट्रेड कर रहे थे वो टेरर ऑर्गेनाइजेशंस को फंड कर रहे थे। इसी टेरर फंडिंग के केस में जम्मू में, कश्मीर में, दिल्ली में अलग अलग लोकेशंस पर भी एनआईए ने रेड्स कंडक्ट की। हालांकि एजेंसीज पहले भी ये कहती थी कि इस क्रॉस एलओसी ट्रेड का इस्तेमाल किया जा रहा है टेरर फंडिंग के लिए, लेकिन उस समय क्योंकि सरकार की ये कोशिश थी कि इस क्रॉस एलओसी ट्रेड के ज़रिए दोनों देशों के बीच में रिश्ते मजबूत किए जाएं और वहीं रजौरी Poonch के जो लोग एलओसी के उस तरफ रह रहे हैं उनके साथ भी नज़दीकियां बढ़ाई जाएं, इस वजह से इन इल्ज़ामों को कभी सीरियसली नहीं लिया गया। लेकिन 5 अगस्त 2019 के बाद इन इल्ज़ामों को भी सीरियसली लिया गया, पड़ताल भी हुई, इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है और यहाँ पर ट्रेड जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद है, जिसका नतीजा है कि आज ये ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर इंफ्रास्ट्रक्चर होने के बावजूद भी वीरान है।